Hello friends, नमस्कार। स्वागत है आप सभी का pkeducation core पर। वैसे मैं आपके साथ पूरी modern history डिस्कस कर चुकी हूँ, लेकिन कुछ कुछ पॉइंट्स हैं जो ज़रूरी हैं डिस्कस करना, जो मैंने उस समय पर डिस्कस नहीं किए थे। तो मैंने आपके साथ कंपनी के अधीन गवर्नर जनरल डिस्कस नहीं किए थे, बंगाल के गवर्नर जनरल डिस्कस नहीं किए थे, जो कि आपके एग्जाम के लिए एक आध प्रश्न यहाँ से ज़रूर उठता है। तो आज हम डिस्कस करेंगे रॉबर्ट क्लाइव के बारे में। ये रॉबर्ट क्लाइव की पिक्चर है, आप इसे देख सकते हैं। और ठीक है, इनके क्या क्या काम थे, वैसे तो इनके बारे में बहुत सारी चीज़ें हैं, लेकिन जो हमारे एग्जाम के हिसाब से ज़रूरी है हम सिर्फ उन्हीं पॉइंट्स को यहाँ पर डिस्कस करेंगे। देखिए, रॉबर्ट क्लाइव जो थे, इनके लिए कहा जाता है कि 1725 से लेके 1774 तक ये भारत में ब्रिटिश साम्राज्य के संस्थापक के रूप में ये जाने जाते हैं। और इनकी अगर ये इनका जो तरीका था या तौर तरीका था, बड़ा ही अजीब सा था। इनके पिताजी इनको बहुत पढ़ाना चाहते थे, लेकिन ये बंदा पढ़ने में इसका बिल्कुल मन नहीं लगता था। ये एक स्कूल से दूसरे स्कूल जाता रहता था और किताबें इसकी धरी की धरी रह जाती थी, इसे कोई मतलब नहीं था। ये इतना ज़्यादा खेल में मगन रहता था कि इसको खेल के अलावा और कुछ भी दिखाई नहीं देता था। आगे चल के फिर इसे एक मद्रास का जो बंदरगाह था वहाँ पर कुछ काम मिलता है। फिर इस तरीके से ये आगे आगे बढ़ता है और भारत की राजनीति में ये हस्तक्षेप करना शुरू कर देता है। तो खैर, ये चीज़ें इसके बेस में जानने के लिए है, बाकी चीज़ें जो इसके एग्जाम के लिए ज़रूरी हैं ये पॉइंट ऑफ व्यू से, उनको हम देखते हैं। तो रॉबर्ट क्लाइव का कार्यकाल जो था, पूछा जाता है कई बार कि इनका कार्यकाल भारत में कितना था, तो प्लासी का युद्ध 1757 से 60 और 1765 से लेके 1767 तक इनका कार्यकाल जो रहा था। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आप जहां चाहें इसे लिख सकते हैं। भारत में इसे ब्रिटिश साम्राज्य का संस्थापक के रूप में भी जाना जाता है। आपसे पूछा जा सकता है कि रॉबर्ट क्लाइव को किस नाम से जाना जाता है या फिर भारत में ब्रिटिश साम्राज्य का संस्थापक किसे माना जाता है, तो आप लिखेंगे अगर ऑप्शन में होगा रॉबर्ट क्लाइव को। 18 वर्ष की आयु में इनको क्या हुआ था, मद्रास के बंदरगाह पर क्लर्क बनाकर भेजा गया था। यहीं से इनका east india company का जीवन आरंभ होता है। यहाँ से east india company के साथ ये काम करना शुरू कर देते हैं। इसी ने बंगाल में dwed shasan की व्यवस्था की थी। क्या की थी? बहुत ही महत्वपूर्ण पॉइंट है, पूछा जाता है कि बंगाल में dwed shasan की व्यवस्था किसने की थी। dwed shasan का मतलब सीधा सा अगर आप समझें तो जो मेन अधिकार हैं, राजस्व से संबंधित अधिकार हैं, सैनिक संरक्षण, ये सब किसके हाथ में था? ये तो चला गया था कंपनी के हाथ में। और बाकी शासन चलाने की जो थी वो किसके हाथ में थी? वो थी नवाब के हाथ में। तो कितना अजीब हिसाब होता है dwed shasan का, कितना खराब होता था भाई। शासन चलाया कैसे जाएगा? शासन चलाने के लिए कम से कम कुछ राजस्व होना चाहिए, कोई सैनिक सहायता होनी चाहिए, या फिर जो हमारे पास मामले हैं विदेशी मामले, उन सब को अपने हाथ में होना चाहिए। कुछ भी नहीं था, केवल और केवल शासन आप चलाओ, बाकी सारा जो पैसा आएगा वो सब हम रखेंगे। तो dwed shasan का सीधा सा मतलब यही होता है, लेकिन फिर भी एक बार लिखा हुआ आप देख लेते हैं।
dwed shasan की व्यवस्था की जिसे राजस्व वसूलने का अधिकार, सैनिक संरक्षण एवं विदेशी मामले सभी कंपनी के अधीन आ गए थे तथा शासन चलाने की जिम्मेदारी किसके पास थी? नवाब के हाथों में रही थी। इसने मुगल सम्राट शाह आलम द्वितीय को इलाहाबाद की संधि, जो दूसरी संधि हुई थी 1765 के द्वारा कंपनी के संरक्षण में ले लिया था। किसको? इलाहाबाद को। तो और दूसरा क्या है, इसे बंगाल की समस्त क्षेत्र के लिए दो उपदीवान नियुक्त किए थे। कौन कौन से दो उपदीवान नियुक्त किए थे इसने? एक तो करे थे, पूछा जाता है एग्जाम में, मोहम्मद रजा खां, और दूसरा बिहार के लिए जो किए थे वो थे राजा सिताब राय। ये दोनों के दोनों बहुत महत्वपूर्ण है। आप देखिएगा प्रश्न जब करेंगे तो आपको ऐसे क्वेश्चन वहां पर जरूर मिलेंगे। फरवरी 1767 में क्लाइव ने अंतिम बार भारत छोड़ा, मगर जाने से पहले वो क्या करके गया, east india company की नींव मजबूत करके गया था बहुत ज़्यादा। इंग्लैंड जाने पर उनको उसके ऊपर भ्रष्टाचार का मुकदमा चलाया गया, लेकिन उसे बहुत ही जल्दी बरी कर दिया गया था और अपनी सेवाओं के लिए उसे वजीफा भी दिया गया था। तो ये चीज़ मुझे लगता है आपको समझ में आई होगी रॉबर्ट क्लाइव के बारे में, जो अक्सर कर एग्जाम में पूछी जाती है। कुछ कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट्स हैं वो मैंने आपके साथ यहाँ पर डिस्कस किए। वीडियो बहुत छोटा सा है, अगर आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कर देना, शेयर कर देना, चैनल पर अगर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लेना। अगले वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, नमस्कार।